Subscribe कीजिए आपके अपने YouTube channel education for CBSE को और बेल आइकन को दबाइए ऐसे ही वीडियोस देखने के लिए। आ गई हैं आप तो प्यारे बच्चों, आज की स्टूडेंट बात करने वाले किसके बारे में, nucleus के बारे में। तो बहुत ही ध्यान से देखिएगा और अपनी कॉपी और पेन को लेकर के तैयार हो जाइए, क्योंकि यार ये ये जो nucleus होता है ये बहुत ही इंपॉर्टेंट होता है और इसके बारे में आप लोग को जानना भी बहुत ही ज़रूरी है। तो इसीलिए बहुत ही ध्यान से देखिएगा और कॉपी और पेन से नोट भी करते चलिएगा, ठीक है, वीडियो को पॉज कर करके। देखिए जो सेल होती है कोई भी, उसके बीच में एक गोल टाइप का जनरली स्ट्रक्चर होता है, वो जनरली बीच में ही होता है, उसी को हम लोग कहते हैं nucleus. अब nucleus कैसा होता है, nucleus जो होता है वो एकदम ऐसे होता है, ठीक है। और प्यारे बच्चों जो nucleus होता है इसके अंदर ऐसे ऐसे टेढ़ा टेढ़ा कुछ रहता है और इसके बाद जो nucleus होता है ये डबल मेम्ब्रेन बाउंड होता है, मतलब कि इसके आसपास दो दो मेम्ब्रेन क्या होती हैं, बाउंड रहती हैं, ठीक है। अब जब इसके पास दो दो मेम्ब्रेन होती हैं, इसीलिए इसे हम लोग क्या कहते हैं, इसे हम लोग डबल मेम्ब्रेन की कवरिंग भी कहते हैं, ठीक है प्यारे बच्चों। जो nucleus होता है उसमें न्यूक्लियर पोर भी होते हैं, मतलब मान लीजिए हमने ये किया, फिर हमने ये किया, ये आ गया हमारा डबल मेम्ब्रेन, ठीक है। अब इसके बीच में यहाँ पे थोड़े से गैप हो जाएगा, फिर यहाँ से थोड़ा सा गैप, यहाँ से थोड़ा सा गैप, तो वो वाली यहाँ पे पोर आ जाता है। मतलब नहीं समझे, जैसे मान लीजिए कि ऐसे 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 से गोल करके स्ट्रक्चर हम बनाते हैं। अभी देखिए ऐसे बन गया। अब इसे हम लोग क्या कर दे रहे हैं, ऐसे इसे डबल मेम्ब्रेन की कवरिंग दे दे रहे हैं। तो इसी प्रकार का जो हमारा nucleus होता है वो हमें दिखने में क्या करता है, लगता है। जब हम लोग इसे माइक्रोस्कोप में देखेंगे तो और अच्छे से देख सकते हैं। अब जो ये हमारा बीच वाला स्ट्रक्चर आ जाता है, ये वाला, ये फिर ये, फिर ये, तो ये सब जो स्ट्रक्चर आ जाता है इसे हम लोग कहते हैं न्यूक्लियर पोर। क्या कहते हैं हम, न्यूक्लियर पोर। अब इसके जरिए क्या होता है, इसके जरिए जो nucleus होता है वो एक्सचेंज करने का काम करता है, मतलब कि बाहर की चीज़ें अंदर, अंदर की चीज़ें बाहर, मतलब जो भी उसे इम्पोर्टेंट होता है उसे ये क्या करता है, इसी के जरिए यानी न्यूक्लियर पोर के जरिए ही क्या करता है, ट्रांसपोर्ट कर सकता है। यदि ये न रहता तो शायद वो न कर पाता, क्यों? क्योंकि इसके पास डबल मेम्ब्रेन की कवरिंग जो होती है, तो न्यूक्लियर पोर के जरिए ये क्या करता है, ये अपना मतलब कि <laughs> अंदर की चीज़ें बाहर, बाहर की चीज़ें अंदर करता है, ठीक है, अंदर बाहर करता है। अब nucleus जो होता है ये किस किस काम में मदद करता है, nucleus जो होता है ये रिप्रोडक्शन जब होता है तो उस दौरान में जो पेरेंट्स की कैरेक्टरिस्टिक होती है, जो पेरेंट की आप लोग कह सकते हैं कि उसके उनकी जो कैरेक्टरिस्टिक होती है वो उनकी जब ऑफस्प्रिंग में यानी जब बच्चे में पहुंचती है तो उसमें ये बहुत ही अच्छी तरीके से मतलब कि उन इंफॉर्मेशन को स्टोर करने में मदद करता है। जैसे मान लीजिए आपके पापा का हेयर कैसा है, मतलब बाल कैसा है, ब्लैक है, ठीक है। तो यदि वो आपके पापा का बाल जो है वो ब्लैक है तो आपका भी बाल यदि ब्लैक है तो वो कैसे आता है, वो आता है nucleus उसमें बहुत ही की रोल प्ले करता है।
क्यों? क्योंकि न्यूक्लियस में डीएनए और क्रोमेटिन या ऐसे ही कुछ सब्सटेंस पाए जाते हैं, मतलब कि उसके अंदर, न्यूक्लियस के अंदर, जो कि क्या करते हैं, जो कि सभी इंफॉर्मेशन जो होती है इनहेरिटेंस से रिलेटेड, इन्हें स्टोर करते हैं। जिस प्रकार से प्यारे बच्चों, जब आप लोग देखे होंगे कि जो रेलवे स्टेशन होता है वहाँ पे जो ट्रेन आती है जिसमें क्या होती है, जिसमें सामानें लदी होती हैं, तो उसे रखने के लिए ट्रेन के बगल में गोदाम बनाया जाता है। उसी प्रकार से हमारे भी बॉडी की जितनी भी जेनेटिक इन्फॉर्मेशन होती है, जेनेटिक इन्फॉर्मेशन मतलब समझते हैं ना, जो इन्फॉर्मेशन हमारी जीन से रिलेटेड हो, मतलब कि हमारे पापा जैसे वैसे हम दिखेंगे। नहीं होता है कि लोग कहते हैं अरे बिल्कुल अपने पापा का गया है, तो वो गया है अपने पापा का मतलब अपने पापा के जैसा ही है। तो वो क्यों है? क्योंकि उनके पापा का जो न्यूक्लियस, मतलब कि <laughs> उनके पापा का जो डीएनए रहता है वो इससे क्या करता है, मैच करता है, तभी तो करेक्टरिस्टिक गई है। अच्छा हाँ, आप लोग ये बात भी सुने होंगे कि कभी-कभी जब बच्चे खो जाते हैं तो सभी लोग कहते हैं डीएनए टेस्ट करवा लीजिए, इसमें क्या है। तो प्यारे बच्चों, जब उन लोगों को कंफर्मेशन कराना रहता है कि बच्चा हमारा ही है कि आपका नहीं होता है, तो डीएनए टेस्ट क्यों कराते हैं? क्योंकि जो डीएनए उसके पापा का रहेगा वही डीएनए उसके, उसका भी रहेगा, किसका, उस बच्चे का भी। तो डीएनए जो होता है वो बेसिकली इंफॉर्मेशन की स्टोर करता है, इनहेरिटेंस वाले इंफॉर्मेशन को। जैसे कि मान लीजिए उसकी नाक थोड़ी सी लंबी रहेगी, आँख थोड़ी छोटी रहेगी पर ब्राउन कलर की रहेगी, हेयर किस कलर का रहेगा, छोटा रहेगा कि बड़ा रहेगा, और घुंघरेला रहेगा कि ब्राउन रहेगा कि ब्लैक, नहीं मतलब अलग-अलग कैरेक्टरिस्टिक होती हैं जो कि पापा से आपके पास आती हैं। तो वो सभी डीएनए जो होता है वही स्टोर करता है। और डीएनए कहाँ होता है? डीएनए हमारे न्यूक्लियस में होता है। डीएनए के, डीएनए का जो फुल फॉर्म होता है वो होता है डी, लिख लीजिए डी ऑक्सी राइबोन्यूक्लिक एसिड, ठीक है, आप लोगों के बुक में वैसे दिया गया है। तो डीएनए का फुल फॉर्म होता है डीऑक्सी राइबोन्यूक्लिक एसिड, ठीक है। और इसके बाद हमारा जो न्यूक्लियस होता है ये सेंट्रल रोल प्ले करता है किसमें, सेल में। जब सेल डिवाइड हो रही होती है तो इसमें क्रोमोसोम्स का फॉर्मेशन होता है, या फिर आप लोग कह सकते हैं कि जब सेल डिवाइड होने वाली रहती है, मतलब मान लीजिए ये एक सेल है, जब इसे दो सेल में मतलब रिप्रोड्यूस करना है, एक और सेल बनाना है या फिर डॉटर सेल बनाना है, तब ये क्या करता है, तब यहाँ पे इसके अंदर क्रोमेटिन का क्रोमोसोम्स का फॉर्मेशन होता है, क्रोमोसोम्स का फॉर्मेशन होता है, जो कि दिखने में कुछ ऐसा ऐसा लगते हैं, ठीक है। रुकिए एक बार और दूसरी जगह स्ट्रक्चर बना देता हूँ, देखिए यहाँ बना रहा हूँ। तो प्यारे बच्चों ये ऐसे रहता है, फिर इसके बीच में गोला टाइप में रहता है, फिर ऐसे ये होता है हमारे क्रोमोसोम्स का स्ट्रक्चर। तो जब ये, जब मतलब सेल डिवाइड होने वाली रहती है, तब एक क्रोमोसोम और इसके बगल में दो क्रोमोसोम, ये दोनों क्रोमोसोम्स का फॉर्मेशन हो जाता है। फिर ये दोनों क्रोमोसोम्स क्या हो जाते हैं, अलग हो जाते हैं। किससे, एक दूसरे जब अलग हो जाएंगे तब इस तरह से सेल जो होती है इसका इंफॉर्मेशन इसमें भी चला जाएगा। नहीं समझ में आया? जैसे मान लीजिए प्यारे बच्चों कि आप लोगों ने कभी भी अपने मोबाइल में कॉपी पेस्ट का काम किया है, यदि किया होगा कोई भी, जैसे कि मान लीजिए इस फोल्डर में से उस फोल्डर में कॉपी करना, तो आप लोग पता होगा। देखिए होता क्या है, मान लीजिए कि इस जो पहला हमारा क्रोमोसोम आ जाता है, ये मान लीजिए पहले सेल के पास एक ऐसा क्रोमोसोम है, ठीक है, तो इसका एक डुप्लीकेट क्रिएट करता है कौन, nucleus हमारा मदद करता है, अलग-अलग प्रोटीन्स के रिएक्शन से होता है, ठीक है। फिर इसका एक जब डुप्लीकेट रिएक्शन होता है, मतलब एक डुप्लीकेट क्रोमोसोम यहाँ पे प्रोड्यूस हो जाता है, फिर इसे सेपरेट कर दिया जाता है। अब इसके पास भी वही प्रॉपर्टी, इसके पास भी वही प्रॉपर्टी, तो जो प्रॉपर्टी, जो जो कैरेक्टरिस्टिक, जो जो विशेषताएं इस सेल की रहेंगी वो भी इस सेल की भी रहेंगी। तो इस तरह से जो, जो पेरेंट्स का कैरेक्टरिस्टिक रहता है, विशेषताएं रहती हैं, वो ऑफस्प्रिंग में यानी कि बच्चे में पहुंच जाती हैं। इसी प्रकार से क्योंकि ये सेल रहेगी, ये सेल डिवाइड होगी तो इस ये सेल भी डिवाइड होगी, तो दोनों एक ही जैसे दिखेंगे ना, तो दोनों की कैरेक्टरिस्टिक भी एक ही जैसी होंगी। समझ में आ रहा है ना? तो यही हमारा रोल होता है nucleus का। और इसके बाद जो nucleus होता है वो कभी-कभी जैसे कुछ ऑर्गेनिज्म होते हैं ना, उन्हें अच्छे से डिफाइन नहीं होता है। मतलब कि कुछ ऑर्गेनिज्म प्यारे बच्चों ऐसे भी होते हैं जिनमें nucleus तो होता है पर उनके पास मेम्ब्रेन ही नहीं होती है। डबल मेम्ब्रेन क्या, सिंगल मेम्ब्रेन का एक मेम्ब्रेन भी नहीं होती है उनके पास, डबल मेम्ब्रेन नहीं होती, एक मेम्ब्रेन भी नहीं होती है। उस टाइप के ऑर्गेनिज्म को हम लोग कहते हैं प्रोकैरियोटिक। क्या कहते हैं? प्रोकैरियोटिक। अब जो प्रोकैरियोटिक होते हैं उनमें nucleus जो होता है वो उनका मेम्ब्रेन नहीं होता, इसलिए पता नहीं चल पाता यार nucleus कहाँ तक फैला हुआ है। तो उस रीजन को जहाँ तक कि हमें ऐसा लगे कि nucleus फैला हुआ, उसे हम लोग कह देते हैं न्यूक्लियाइड रीजन। क्या कह देते हैं? न्यूक्लियाइड रीजन। नोट करते चलिए, आप लोगों की जो NCERT बुक है उसमें पेज नंबर 63 में दिया गया है एक टेबल, उसमें आप लोग क्या कर सकते हैं, उसे फिलअप कर सकते हैं, ठीक है। तो चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में। अगले वीडियो में हम लोग बात करेंगे साइटोप्लाज्म के बारे में। यदि आप लोग यहाँ तक आ चुके हैं चैनल को subscribe कर लीजिए, बिल्कुल ही फ्री है, कोई भी कॉस्ट नहीं लगने वाला, ठीक है। Subscribe प्लीज़ कर लीजिए। अगला वीडियो देखने के लिए डिस्क्रिप्शन में एक लिंक दी गई है, वहाँ पर आप लोग विजिट करके उसे चेक कर सकते हैं।